बल्याजिली के नगर पंचाय सहतवार के मंडल अधक्ष अकबर अहमेद ने लगातार कई सालों से मदर्सा पर करवाई करने की मांग कर रहे हैं लेकिन करवाई नहीं होने से काफी हताश परिसान है पीडित अकबर अहमेद ने गंभीर आरोप लगाते हुए पताय कि नगर पंचाय सहतवार में कई सालों से अवयत तरीके से मदर्सा चलाया जाता है जिसको लेकर अधिकारियों मंत्री और मुख्यमंत्री योगी आधी ति करता है झाल झाल पीडित ने गंभीर आरोप लगाते हुए बताये कि हमारे जमीन पर जवरन कब जाकर के अवय तरीके से मदर्सा का संचालन दिखा कर फर्जी भुपतान हो रहा है इसमें जो है जहिर खान हो कर रहा है है और दोचार लोग इनके सवयोगी समिले हुए लोग संग अठिक भूमातिया है हमारे जमीन पर जवरन कब जाकर गए और अबहे तरीके से मदर्सा का संचालन दिखा पर फर्जी भुगतान हो रही है और सिकायद पर जाच करता हूं जाच आती है तो रिश्वत देकर फर्जी भुगतान करती है कहाँ पर जमीन है और कब से मदर्से चल लाए जमीन यह दो आजार तीन से फर्जी भुगतान करवा रही है और हमारे को संग्यान में तो दिलीर क्या होता है पठन पठन होती नहीं है जमीन को कब्जा किया हुए गोदाम बनाया है दुकान बनाया है तो दोजार तीन से यह चल लाहा है और अब तक अब तक अब तक देशा है कि मेरे पुरोजों का नाम कटवा दिये फर्जी तरीका से और उसी पर मदर्साब निर्माल करा दिये दुकान का निर्वान करा दिये लोग नाम कटवाए तो नाम खरीट करकर हम लोग नाम बरामत है मूल बाद में विचारा दिन है मूल इसकी मूल संपति है मूल उसकी होगी जिसकी मूल है मूल होगी लेकिन इस पर बार-बार सिकाईत के बाउद्वी जो है न यह लोग सपाई है यह लोग अफले से यादव के स्वयोग से जो है न मदर्सा संचाली देखा कर भूतान खरबार है तो दीम के पास में टीम गठित हुई थी टीम में जो है दो मेंबर सब्सक्राइब करें और फर्जी जमीन है हमारी जमीन पर मदर्सा दिखाए नहीं जाएगा उसमें पठन पाटन नहीं है फर्जी विग्यान ध्यापक भी है इनको बिया का सब्जेक्ट नहीं मालूम है किस सब्जेक्ट से बिया पास किया है यूपी सार्ट में उसके लिए बले से अमित कुमार की रिपोर्ट